संदिग दहालातों में सड़क किनारे पड़ा मिला राजमिस्त्री का शव खत्याकारों पुलिस ने हाथसे में मौत होने के जताई आशनका और आया जनपत के अंतरगात आयाना कुदवाली शेतर के भासौन आयाना मार्क पर गाउं से एक किलो मीटर की दूरी पर राजमिस्त्री का शव संदिग दहालातों में पड़ा मिला परिजनों ने पास के ही गाउं निवासी एक यूबक पर हत्याकार शव फेकने का रूप लगाया है पुलिस ने शव को पोस्ट मॉटरं के लिए भेज कर जान शुरू की है अयाना निवासी मनुच दूरे 38 वर्ष राजमिस्त्री का कारे करते थे रविवार सुबह 6 बच का 15 मिनट पर गेहूं काटने के लिए खेतों पर गई महलाओं ने उसका शव आयाना कस्वे से एक किलो मीटर दूर भासौन मार्क पर पड़ा देखा पास में ही शदीवरस्त बाइक पड़ी थी जानकारी पर पिताकरन सिंग मा कमलेश्वरी वा पतनी प्रीती रोते विलगते हुए घचना इस तलबत पहुँच गई परिजनों ने 112 पर हत्याकर शाब फेकी जाने की सूचना दी वही मौके पर पर सीओ अजीतमल राम मोहन चर्मा थाना पिरवारी जैप्रकाश पाल अजीतमल कुद्वाल राजकुमार सिंग वा फपून थाना पिरवारी गंगराम भारी पोर्स के साथ पहुँचे पुलिस के गटना सल की जाच परतालकर परिजनों से पुश्थाच की ह मनोच की मा राजिश्वरी ने बताय कि बेटे के चार पुत्रिय गम अवनी साथ वर्ष अकांशा पांच वर्ष सुवी तीन वर्ष कवाद दिवाली पांच महा की है बेटा रह टॉली गाउनिवासी एक युवक के यहां मकान का निर्मान कर रहा था शरिवार शाम 6 बजे म मालिक घर पर आयत और उसने बेटे पर हतोडा चोरी करने का आरोप लगाया था कुल लवां ले? बातार रहा था चाह बदाली मैं बादार खका गाली। तो पाद आप लवाज बढ़ लवाया गाई भाड, जो फर घर्वा रखोड़। तुमने देखो नहीं हमने नहीं देखो कि चले गई हमाय गरता चले गई हमसे इस तो फिलें कि खे चाई काईगा नोर खी आप रहं को है सब्सक्राइब कर दोड़ा है यहां निवासी मनोजबुत करंसी उम्र 38 वर्स मैं मोटर साइकिल जो छत्गरस्त है मृत वस्था में पाए गए हैं प्रथम घ्रश्चया एक्सिडेंट की घटना प्रतीत हो रही है पंचायत नामा भरकर पीम की कारवाई कराई जा रही है पीम पैनल द्वारा मंबय बेडियोग्राफी कराने के निर्देश हुए हैं परिवार द्वारा हत्या की आसा जताई ज सम्मंद में भी सभी चत्यों पर गहिंता से जांच कर अग्रिम विधिक कारवाई प्रश्चित हैं